नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम लोग बात कर रहे हैं वार्षिक राशिफल के बारे में, kaisa rahega वर्ष 2025 kanya rashi के जातकों के लिए, कौन से बड़े परिवर्तन हैं जो कि इस वर्ष में होने वाले हैं और किन-किन चीजों से रहना है आपको सावधान, इन सभी बातों की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देंगे। दर्शकों, ये राशिफल चंद्र राशि व आपके नाम पर आधारित है, तो आप इसे उसी प्रकार से देखने और समझने का प्रयास करें। इसके अलावा यदि आपको कोई भी विशेष प्रश्न है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को प्यार भरा नमस्कार और इस नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका ये नव वर्ष सुखद हो, मंगलमय हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ माता रानी आपके जीवन में ढेरों खुशियां बिखेरे। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं kanya rashi के जातकों के बारे में, kaisa rahega kanya rashi के जातकों के लिए वर्ष 2025। आपके राशि से नवम स्थान में देवगुरु बृहस्पति का गोचर रहेगा। ये गोचर आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, शुभ परिणाम मिलेंगे। देवगुरु बृहस्पति का गोचर भाग्य स्थान में अच्छा फल देता है। देवगुरु बृहस्पति नवम स्थान के कारक हैं और गोचर बस जब देवगुरु बृहस्पति नवम स्थान में आते हैं तो शुभ परिणाम देते हैं। तो भाग्य का सहयोग मिलेगा, पिता का सहयोग मिलेगा, घर परिवार के सदस्यों का भी सहयोग मिलेगा, जिससे बड़े और गुरुजनों का आशीर्वाद होगा और जिससे आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। आगे आपके सभी काम बनेंगे। आ, करियर में बहुत ही अच्छी सक्सेस आपको मिलने वाली है, बड़ी सफलता आपको मिलने वाली है। लेकिन इसी के दौरान कुछ गुप्त शत्रु भी आप पर हावी हो सकते हैं, आपको परेशान कर सकते हैं। तो गुप्त शत्रुओं से विशेष आपको सावधान रहना है। शनि देव आपके राशि से छठे स्थान में गोचर कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये कुछ गुप्त शत्रु अ, उत्पन्न हो सकते हैं। राहु का गोचर आपके राशि से छठे स्थान में होगा 15 मई से। तो राहु षड्यंत्र करवाते हैं, तो कोई ऐसा व्यक्ति आपके कार्य क्षेत्र में, आपके घर परिवार में आ सकता है जो कि आपके कार्य क्षेत्र में व्यवधान उत्पन्न करे और आपके काम को बिगाड़ दे। तो ऐसे लोगों से विशेष आपको सतर्क रहना है। 30 मार्च को शनि देव आपके राशि से सप्तम स्थान में गोचर करेंगे, यानी मीन राशि में। तो इस समय विशेष में आपको अपने बिजनेस में कोई भी लॉस नहीं करना है। स्पेशली लॉस आपको आपके आलस्य के कारण हो सकता है या आलस्य के साथ-साथ किसी भी थर्ड पर्सन पर ज्यादा ट्रस्ट करने से भी हो सकता है। तो इन सब चीजों से आपको बचना है, बिजनेस में केयरफुल रहना है। लाइफ पार्टनर के हेल्थ को लेकर के कोई भी लापरवाही नहीं करना है, अन्यथा बड़ी परेशानियां हो सकती हैं। तो इन चीजों से आपको विशेष सावधानी बरतनी है। देवगुरु बृहस्पति का गोचर 8 मई से आपके कर्म स्थान में होगा। आपके कर्म स्थान में देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके करियर में नई तरक्की देगा। यदि आप स्थान परिवर्तन करना चाह रहे थे तो स्थान परिवर्तन के अच्छे योग बने हुए हैं। यदि आप आपने जॉब में ट्रांसफर चाह रहे थे तो वो ट्रांसफर इस वर्ष में आपका संभव है। पदोन्नति होगी, घर परिवार के सुख सुविधाओं से संबंधित वृद्धि होगी, कोई भी बड़ी सेविंग इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। सेविंग्स तो कुछ खास नहीं होंगी, लेकिन इन्वेस्टमेंट आपका बहुत बढ़िया हो सकता है, इन्वेस्टमेंट आपका प्रॉपर होगा। और इसी के साथ साथ आप नए मकान की तैयारी कर सकते हैं, नया मकान, वाहन आदि का सपना आपका पूरा होगा। देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके लिए सुखद परिणाम लेकर के आ रहा है, लेकिन शनि और राहु का जो गोचर है ये आपके लिए थोड़ी सी परेशानी उत्पन्न करेगा। इन सभी चीजों से आप बहुत आसानी से जीत भी जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है क्योंकि नजर हटी और दुर्घटना घटी, तो इन सब चीजों में विशेष आपको ध्यान रखना है। शेष वर्ष आपका शुभ ही रहेगा। तो दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।